नमस्कार निशामदुलिका.com में आपका स्वागत है आज हम बच्चों के लिए चौकलेट कोकुनट लड्डू बनाएंगे ये उन्हें बहुत पसंद आते हैं और बहुत जल्दी बन जाते हैं और बनाने में इतने आसान है कि इन्हें बच्चे भी बना सकते हैं तो आएए चौकलेट कोकुनट लड्डू बनाना शुरू करते हैं तो चौकलेट कोकुनट लड्डू बनाने के लिए हम सबसे पहले चौकलेट को मेल्ट करके तयार करेंगे इसे मेल्ट करने के लिए पहले हमें चौकलेट को काटना पड़ेगा या इसे कूट कर बारीक करना पड़े यह चॉकलेट हमने काट कर तयार कर लिए अब हम इसे मेल्ट करेंगे तो चॉकलेट को हम माइक्रोवेव में मेल्ट कर सकते हैं या फिर डबल बॉइलर में मेल्ट कर सकते हैं हम चॉकलेट को माइक्रोवेव में मेल्ट कर रहे हैं तो हम इसे माइक्रोवेव से प्याले में लाखेंगे माईकर चॉकलेट को बाहर निकाल लेते हैं और चॉकलेट को चमेंच से चलाते हैं। चॉकलेट मेल्ट होनी शॉरू हो गई है अब हम चॉकलेट और फिर से 30 सेकंड माइक्रोवेव करेंगे यह 30 सेकिंड के बाद हमने चौकलेट को माइक्रोवीब से निकाल लिया और अब हम इसको चलाएंगे देखिए चौकलेट मेल्ट हो रही है हम इसे थोड़ी देर तक चलाते रहते हैं जब तक कि चौकलेट पूरी स्मूध नहीं हो जाती सारी कि सारी मेल्ट नहीं हो जाती और चौकलेट को मेल्ट करने के लिए हम इसी तरीके से मेल्ट करते हैं पहले 30 सेकिंड फिर 30 सेकिंड अगर यह अभी भी मेल्ट नहीं हुई होगी तो हम फिर 10 सेकिंड 10 सेकिंड करके से माइक्रोवेब करेंगे चौकलेट को एक साथ लंबे समय तक माइक्रोवेब नहीं करत चॉकलेट बहुत जल्दी मेल्ट हो जाती है और इसको जादे हीट लगे तो ये जल जाती है और जल करके ये मेल्ट नहीं होगी हार्ड हो जाएगी यानि कि चॉकलेट फिर मेल्ट होगी ही नहीं अभी हमें लग रहा है कि अभी चॉकलेट के टुक्ड़े अभी इसमें हैं, पूरी तरीकी से स्मूध नहीं होई है, तो हम इसे 10 सेकंड के लिए और माइक्रोवेब कर लेते हैं और चौकलेट को हम फिर इसी तरीके से चलाते रहेंगे जब तक कि चौकलेट पूरी तरीके से मेल्ट नहीं हो जाती है चौकले मेल्ट हो गई है , और अब हम चौकलेइट में दो टिबिल स्पून क्रीम और दो टिबिल स्पून बटर डालेंगे तो पहले हम बटर को मेल्ट कर लेते हैं कि बटर को हमने 30 सेकेंड माइक्रोवेब कर लिया मैल्ट हो गया इसे हम क्रीम में डाल करके पहले मिक्स कर लेते है अब हम इसे चोकलेट में बिलाते है मीक्स कर देते हैं और आव डालेंगे नारील का बुरादा 50 ग्राम नारील का बुरादा लिया हमने यह हम डाल करके अछी तरीके से ममिक्स होने तक मिक्स करेंगे यह हमारा मिष्रम बनकर तयार हो गया और अब गदूब Doy vane है तो थोरा थोरा मिष्टरण हम हाथ में लेंगे लड़्डू थोड़े चोटे ही बनाएंगे हम इसके और गोल करेंगे इस तरीके से और इस हम विप एक्स्ट्रा थोड़ा सा नारियल का बुरादा ले लिया है, इसमें लपेट लेंगे, और रख दे जाएंगे, तो इसी तरीके से हम सारे लड़्यू बनाकर तयार करेंगे, ऐसे भी कोल कर सकते हैं, दोनों हाथों की हेलप से, यह हमने सारे लड़ू बना करके तयार कर लिए चॉकलेट कोकोनट लड़ू बनकर तयार है बहुत ही अच्छे लड़ू बने है बहुत ही स्वाधिस लड़ू बने है और आपने देखा यह कितनी आसाली से बन गए लेकिन फिर भी थोड़ा सा धिहान तो रखना ही होगा चॉकलेट आप मैल्ट कीज़े मैक्रोभिम में उसे मैल्ट कीज़े या फिर डबल बॉइलर में मैल्ट कीज़े उसका पूरा धिहान रखे चॉकलेट जलनी ले चाहिए और इसके बाद बटर को अलग से मेंट कर लीजे क्रीम में मिलाइए और दोनों को चॉकलेट में मिला दीजिए अच्छे तरीके से इसके बाद कोकनट पाउडर मिलाइए और अगर वो मिश्रन लड्डू वाली कंसिस्टेंसी का हो जाता है फटा-फट लड्डू बांद लीजे अगर आपको ऐसा लगता है कि यह पतला है तो मिश्रन को दो-चार मिनिट के लिए फ्रिज में रख दीजे वह सैट हो जाएगा और तुरंत लड्डू बना लीजे तो आप बहुत अच्छे लड्डू बनाएंगे तो आप यह चॉकलेट कोकोनट लड्डू बनाईए बच्चों को दूर कीजिए